पहले तो यूनानिमस हम सब के प्रिये पद्माराओ गौड जी को डिप्टी स्पिगर बनने की हार्दिक हार्दिक भारती जन्ता पार्टी गोर से मैं आपको शुब कामना दोंगा साथी साथ आपके साथ हमारा बहुत कम समय बिता है आप एकसेज मिनिश्टर बनने के बाद में आपका हमारा संबन बढ़ा है और हमेशा से दुलपेट की समस्या लेकर आपके सामने हमने रखा है और हमेशा आपने बहुत अच्छा प्रیस किया है रहापिलिडेशन के लिए बिए आपने बहुत अच्छा काम किया है और कई लोगों से जैसे हम आपकी सम्टेम आपकी विधान साभा में भी हमारे दो-चार विजिट हुए विजिट होने के बाद में हुआ कि जनता से हमने पुछा कि आपके इस शेतर के मेले मिनिस्टर साब कैसे है अरे वो तो हमारे बाजू बैठते है अरे वो तो हमारे साध बैठकर चाहिए पीते है इतना अच्छा आपने यानि एक मिनिस्टर होने के बावजूद भी पब्लिक में उस तरह से घुमना पब्लिक से उस तरह से संबन बनाना यह हर किसी के बसकी बात नहीं और आप एक बहुत अच्छे नेता है, वही सब दुष्टी रखकर मुख्य मंत्री जी ने और सभी पार्टी के दलों ने युनानिमस आपको डिप्टी स्पिकर आप ही बनना है, ऐसा सभी लोगों ने आपको सयुग दिया है इसके लिए मैं आपको रिदे से हार्दिक हार्दिक शुपकान है, शुपकाम ने देता हूँ साथी साथ, जैसे अभी आप डिप्टी स्पिकर बने है हम आपसे एक की एक निवेदन करना चाहते है कि आपकी दो आँख है एक आँ का उदर रखिए, दूसरे आँ की दर भी थोड़ा रखिए क्योंकि हम लोग भी जनता के लिए सभी समस्याओं के लिए आवाज उठाना हम सभी का करता भी बनता है इसलिए जितना समय आप उतना देते है उतना समय अगर हम सब को भी जनता की आवाज जनता की न्याए के लिए अगर आवाज उठाने के लिए अगर हमें आप समय देते हैं तो इसके लिए बहुत अच्छा रहेगा इसके लिए आपको फिर से एक बार धन्यवाद पहले तो यूनानिमस हम सब के प्रिये पद्मराओ गौड जी को डिप्टी स्पिकर बनने की हार्दिक हार्दिक भारती जनता पार्टी गोर से मैं आपको शुब कामना दोंगा साथी साथ आपके साथ हमारा बहुत कम समय बिता है आप एक्सेस मिनिस्टर बनने के बाद में आपका हमारा संबन बड़ा है और हमेशा से धुलपेट की समस्या लेकर आपके सामने हमने रखा है और हमेशा आपने बहुत अच्छा प्रैस किया है रिहाप्लिडेशन के लिए भी आपने बहुत अच्छा काम किया है और कई लोगों से जैसे हम आपकी सम्टेम आपकी वीदान साभा में भी हमारे दो-चार विजिट हुए विजिट होने के बाद मे हुआ की जनता से हमने पुछा कि 아yrin अरे वो तो हमारे बाजू बाढ़ते है अरे वो तो हमारे साथ बढ़कर चाय पीते है इतना अच्छा आपने यानि एक मिनिस्टर होने के बावजूद भी पब्लिक में उस तरह से घुमना पब्लिक से उस तरह से संबन बनाना यह हर किसी के बसकी बात नहीं और आप एक बहुत अच्छे नेता है वही सब दुष्टी रखकर मुख्य मंत्री जी ने और सभी पार्टी के दलों ने युनानिमस आपको डिप्टी स्पिकर आपी बनना ऐसा सभी लोगों ने आपको सयुग दिया है इसके लिए मैं आपको रिदे से हार्दिक हार्दिक शुपकान है शुपकामना देता हूं साथी साथ जैसे अभी आप डिप्टी स्पिकर बने है हम आपसे एक की एक निवेदन करना चाहते है कि आपकी दो आख है एक आप उदर रखिए दूसरे आप की दर भी थोड़ा रखिए क्योंकि हम लोग भी जनता के लिए सभी समस्याओं के लिए आवाज उठाना हम सभी का करता भी बनता है इसलिए जितना समय आप उतना देते है उतना समय अगर हम सबको भी जनता की आवाज जनता की नियाए के लिए अगर आवाज उठाने के लिए अगर हमें आप समय देते है तो इसके लिए बहुत अच्छा रहेगा इसके लिए आपको फिर से एक बार धन्यवाद